अपने खुबसूरती की वदालोत सत्तर के दशक में राज करने वाली एक्ट्रेस परविन बाबी का व्यक्तिकत जीवन उतार चड़ाव से भरा रहा एक्ट्रेस का बॉलिवूज कर्या जितना हिट रहा उतनी ही त्रास्दे से भरी रही एक्ट्रेस की पर्सनल लाइफ परविन बाबी की पूनियतीती पर बता रहे हैं एक्ट्रेस की पर्सनल लाइफ से जुड़ी कुछ बाते परविन बाबी का जनमत 4 एप्रिल 1949 को गुजरात के जुनागर में हुआ था परविन अपने माता पिता की शादी के 14 साल बात पैदा हुई थी परविन के फिल्मों में आने का सिलसिला काफी रोचक था प्रसिद निर्माता निर्देशक बियार इशारा की नजर परविन पर तब पड़ी जब वे सिगरेट पी रही इशारा उनसे इतने प्रपावित हो गये कि उन्होंने तुरंत अपनी फिल्म के लिए परविन को बात की थी यह फिल्म साल 1973 में रिलीज हुई थी फिल्म में वे क्रिकेटर सलीम दुरानी के आपसिट नजर आई थी मगर अमिताब बच्चन के साथ मजबूर और दीवार फिल्म में काम करने के पाद एक्ट्रेस की पॉपिलारिटी बढ़ने लगी दोनों की जोड़ी को सि पाला पत्थर, दो और दो पांच, सुहाग जैसे सूपर हिट फिल्मों में दोनों नजर आए परसनल लाइफ की बात करें तो परवीन के अफेर तीन लोकों के साथ रहे ये तीनों फिल्म सेलिबिटी थे परवीन का पहला अफेर डैनी डैंजो कपा के साथ था इसके बाद उनका नाम कबीरवीदी के साथ चुड़ा इसके बाद परवीन के तीसरे अफेर की बात करें तो फिल्मे देशिक महिश भट संग भी उनकी अफेर की खबरे थी बता दे कि उस समय महिश भट मैरिट थे अफवाहे तो ये भी रही थी कि बॉलिवुड के महानायक अमिता अपने कवर पेज पर उन्हें जगह दी थी एक्ट्रिस का निदन बढ़ा दुखत था अपने जीवन के अंतिंग पडाव में वे डिपरेशन का शिकार हो गए थी बीस जनवरी 2005 को 55 साल की उम्र में एक्ट्रिस का निदन हो गया बीरो रिपोच इंडिया फिल्म हिस्ट्री For more interesting and updated Bollywood news, please subscribe Indian Film History YouTube channel